Hello students, welcome in my channel way to become expert in Sanskrit. आइए आज Sanskrit अध्ययन के दूसरे दिन में हम पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग शब्दों का ज्ञान करते हुए उसमें एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में किस प्रकार से रूप चलते हैं ये सब पढ़ेंगे। देखिए पुल्लिंग शब्द, सबसे पहले हम क्या देखेंगे? पुल्लिंग शब्द देखेंगे। पुल्लिंग शब्द देखिए, पुल्लिंग में क्या आते हैं? वे शब्द जो पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? पुल्लिंग। ठीक है, लिंग इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बता दिए कि Sanskrit में तीन प्रकार के लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। तो पुल्लिंग शब्द जैसे बालक है, गज है, सुख, ठीक है, ये सारे पुल्लिंग शब्द है। तो देखिए जैसे बालक शब्द पुल्लिंग है और ये एक वचन में कैसे चलेगा? एक वचन में बालक शब्द को कैसे कहेंगे? बालकः। क्या बोलेंगे? बालकः। द्विवचन में देखिए, द्विवचन में क्या बोलेंगे? बालकौ, बालकौ। और बहुवचन में क्या बोलेंगे? बालकाः। बहुवचन में क्या बोलेंगे? बालकाः। बालकः मीन्स एक बालक, बालकः मीन्स एक बालक, बालकौ मीन्स दो बालक और बालकाः मीन्स अनेक बालक। बालकः, बालकौ, बालकाः, एक बालक, दो बालक और अनेक बालक। ठीक है, अब देखिए जैसे बालक शब्द है यानी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में अलग अलग जैसे चलता है कि बालकः, बालकौ, बालकाः। वैसे ही मान लो सुख शब्द है, क्या शब्द है? सुख। सुख मीन्स होता है तोता। तो सुख यानी एक तोते को कैसे लिखेंगे? सुकः। क्या लिखेंगे? सुकः। द्विवचन में सुकौ और बहुवचन में सुकः। ठीक है, जैसे गज शब्द है तो कैसे चलेगा? गजः, गजौ, गजः। जैसे चटक शब्द है तो चटकः, चटकौ, चटका, चटकः, चटकौ, चटकः। एडक शब्द है तो देखिए एडक, एडक को एक वचन में क्या होगा? एडकः। द्विवचन में एडकौ और बहुवचन में एडकाः। वैसे ही अश्व शब्द कैसे चलेगा? अश्वः, अश्वौ, अश्वः।
ठीक है, देखिए वैसे ही मोहन शब्द है तो कैसे चलेगा? मोहनः, मोहनौ, मोहनः, मोहन, मोहनौ, मोहनः। यानी अब आपको देखने को मिलेगा एक वचन में जैसे बालक शब्द है उसमें केवल विसर्ग लगे, बालकः, सुकः, गजः, चटकः, एडकः, अश्वः, मोहनः, या विसर्ग लगे हुए हैं। और द्विवचन में औ, औ प्रत्यय का प्रयोग मीन्स इसके पीछे औ लगा हुआ है। बालकौ, सुकौ, गजौ, चटकौ, एडकौ, अश्वौ, मोहनौ, इनका मतलब दो बालक, दो तोते, दो हाथी, दो चिड़े, दो बकरे, दो घोड़े, दो मोहन। ठीक है, और बहुवचन में भी दो से ज्यादा, दो से ज्यादा मीन्स तीन या तीन से ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, दो से अधिक है। बालकः मीन्स अनेक बालक, सुकः अनेक तोते, गजः अनेक हाथी, चटकः अनेक चिड़े, एडकः अनेक भेड़, अश्वः अनेक घोड़े, मोहना मीन्स अनेक मोहन। यानी कहने का मतलब जो है इनसे दो या दो से अधिक चीज़ों का पता चलता है। उसमें कैसे चलते हैं, यानी बहुवचन में सुकः, बालकः, गजः, चटकः, एडकः, अश्वः, मोहनः, मुस्कः आदि। ठीक है, ये हो गए हमारे पुल्लिंग शब्द। अच्छा, एक बात का और अपने को ध्यान रखना है कि ये सारे शब्द जो है सुकः, बालकः, गजः, ये सारे शब्द जो है ये किस में काउंट होते हैं? प्रथम पुरुष में। किस में आते हैं? प्रथम पुरुष में काउंट होते हैं। कौन से पुरुष में काउंट? इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको पुरुष भी बताए थे कि पुरुष तीन प्रकार के होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। ये सारे शब्द जो है ये किस में काउंट होते हैं? हमारे प्रथम पुरुष में। किस में काउंट होते हैं? प्रथम पुरुष में। अब प्रथम पुरुष की क्रिया किस प्रकार से चलती है? जैसे बालक है, एक बालक है, दो बालक है, अनेक बालक है। अब ये तो हो गया कर्ता, मीन्स काम को करने वाला। जैसे बालक जाता है, तोता जाता है, हाथी चलता है, चिड़ी, चिड़िया उड़ता है, ठीक है, अश्व धावती मीन्स घोड़ा दौड़ता है, मोहना पठती मोहन पढ़ता है, ठीक है। अब ये पढ़ते हैं, चलते हैं, जाते हैं, खाते हैं, ये तो है, ये इसके इनके साथ क्रियाएं भी है। अब उस क्रिया का प्रयोग प्रथम पुरुष में कैसे होता है? देखिए प्रथम पुरुष में क्रिया का प्रयोग कुछ इस प्रकार से होता है, पठति, पठतः, पठंती, क्योंकि ये सारे हमारे प्रथम पुरुष में आते हैं। सारे संज्ञा शब्द किसमें काउंट होते हैं? प्रथम पुरुष में, ठीक है। और जो हमारा मध्यम पुरुष है, देखिए जरा ध्यान से, जो मध्यम पुरुष जो है मध्यम पुरुष में क्या क्या काउंट होते हैं? त्वम, युवाम और यूयम। मध्यम पुरुष में क्या काउंट होते हैं? त्वम, युवाम और यूयम। त्वम इज़ तुम, युवाम तुम दोनों और यूयम मीन्स तुम सब। इनके मीनिंग भी अपने को याद रखने हैं। त्वम मीन्स तुम, त्वम का मतलब क्या होता है? तुम। देखिए त्वम मीन्स तुम, युवाम तुम दोनों और यूयम तुम सब, तुम सब। ठीक है। अच्छा, उत्तम पुरुष में क्या क्या काउंट होते हैं, जरा ध्यान से देखिए। उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष में अहम, आवाम और वयम। अहम, आवाम, वयम, यानी अहम मीन्स क्या होता है? मैं। अहम मीन्स मैं, आवाम मीन्स हम दोनों और वयम मीन्स हम सब, हम सब। अहम मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब। और प्रथम पुरुष में क्या काउंट होते हैं? स, तौ, ते, यानी वह, वे दोनों और वे सब। देखिए जब हम इंग्लिश पढ़ते हैं तो इंग्लिश में क्या होता है कि फर्स्ट पर्सन क्या होता है इंग्लिश में? I my me, I my me, वो फर्स्ट पर्सन होता है। ठीक है। सेकंड पर्सन में क्या होता है? You, your, you, जो हमारा भी सेकंड पर्सन यानी मध्यम पुरुष क्या आता है? त्वम, युवाम, यूयम, तुम, तुम दोनों, तुम सब, मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष इंग्लिश और sanskrit दोनों का ही सेम है। उत्तम पुरुष इसमें अहम, आवाम, वयम। sanskrit में क्या है? अहम, आवाम, वयम है। और उसमें किसमें? इंग्लिश में थर्ड पर्सन जो है, थर्ड पर्सन किसको माना जाता है? ही, सी, इट, दे या कोई नाम, उसको थर्ड पर्सन माना जाता है। लेकिन हम sanskrit पढ़ रहे हैं, sanskrit जो है वो देव भाषा है और हमारी देव भाषा जो है वो sanskrit भाषा है, ये सभी भाषाओं की जननी है। और हमारी sanskrit भाषा में अतिथि देवो भव, अतिथि को देवता के समान माना जाता है। तो इसमें जो थर्ड पर्सन होता है उसको यहाँ प्रथम पुरुष के रूप में लिया गया है। किसके रूप में लिया गया है? प्रथम पुरुष के रूप में लिया गया है। यानी थर्ड पर्सन को यहाँ पर सबसे पहले प्रधानता दी गई है, उसको ही प्रथम पुरुष कहा गया है। तो जैसे ये स, तौ, ते, वह, वे दोनों, वे सब, इस थर्ड पर्सन को प्रथम पुरुष में, इंग्लिश का थर्ड पर्सन और sanskrit में किसमें काउंट किया गया है? प्रथम पुरुष में काउंट किया गया है। इंग्लिश के थर्ड पर्सन को sanskrit में प्रथम पुरुष कहा गया है, स, तौ, ते। पुल्लिंग में स, तौ, ते होता है, स्त्रीलिंग में सा, ते, ताह होता है, सा, ते, ताह। और नपुंसकलिंग में क्या होता है? तत्, ते, तानी, तत्, ते, तानी, ये नपुंसकलिंग में मीनिंग वही होता है, वह, वे दोनों, वे सब। स, सा, तत्, ये पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है और ये नपुंसकलिंग है। क्योंकि जब यहाँ हमारी पुल्लिंग की ही बात हो रही है तो मैं आपको पुल्लिंग ही बताऊंगी। स, तौ, ते, वह, वे दोनों, वे सब। इसमें क्रिया कुछ इस प्रकार से लगती है, पठति, पठतः, पठंती। फिर चाहे वो सुकः, सुकौ, सुका हो, गजः, गजौ, गजा हो, या फिर स, तौ, ते हो, स, तौ, ते। ठीक है, देखिए अब स मीन्स वह, स का मतलब क्या होता है? वह, और पठती मीन्स पढ़ता है, स पठती वह पढ़ता है, तौ पठतः वे दोनों पढ़ते हैं, और ते पठंती वे सब पढ़ते हैं। इन सब के साथ किसके साथ? सुकः, गजः, चटकः, एडकः, अश्वः, मोहन, इनके साथ पठती, पठती यानी ती प्रत्यय वाला। जैसे सुकः, अब तोता जो है क्या करेगा? सु, सुकः खादती, जैसे तोता खाता है तो सुकः खादती, सुकः खादती। गजः चलती, गजः चलती। चटकः, चटकः मीन्स चिड़िया जो है क्या करता है वो? वो जो है उड़ता है, उड्डयति, उड्डयति। एडकः चरति, अश्वः धावति, मोहनः पठति। सुकः तोता, खादति मीन्स खाता है, गजः चलति, चटकः उड्डयति, एडकः चरति, अश्वः धावति, मोहनः पठति। अब इनके साथ जैसे ती ती लगा हुआ है, इसके साथ क्या लगेगा? तह तह, ये त पठत, तो जो सुकौ क्या होगा? खादतः, गजौ चलतः, चटकौ उड्यतः, एडकौ चरतः, अश्वौ धावतः, ये धावती है, इसकी जगह क्या हो जाएगा यहाँ पर? धावतः। पठती है, यहाँ पर क्या हो जाएगा? पठतः, और यहाँ क्या हो जाएगा? पठंती, अंति लग जाएगा, इनके पीछे क्या लग जाएगा? अंति। देखिए इसको भी मैं इस चीज़ के माध्यम से आपको समझाती हूँ। ये हमारे पुल्लिंग शब्दों के बारे में जान ले इसमें कि सुकः, गजः, चटकः, बालकः, एडकः, ये कैसे चलते हैं। सुकः, सुकौ, सुकः, एक तोता, दो तोते, अनेक तोते, एक बालक, दो बालक, अनेक बालक। ठीक है, ये बालकः, अह, औ, आह, इससे चलते पुल्लिंग में रूप। ठीक है, अब देखिए इसे यानी ये चरती चलती ये कैसे लगती है, ये चीज़ मैं आपको बताती हूँ। इस वीडियो में मैं आपको पुल्लिंग वाला बता रही हूँ। देखिए वीडियो आप पूरी देखिए ताकि आपको समझ में आएगा कि इनके साथ क्रियाओं का प्रयोग कैसे लगता है, कैसे होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो है मैं इन क्रियाओं का प्रयोग इनके साथ साथ ही आपको समझाऊंगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको स्त्रीलिंग के बारे में समझाऊंगी। जैसे मैंने यहाँ पर अभी आपको पुल्लिंग शब्दों के बारे में समझा रही हूँ, वैसे ही नेक्स्ट वीडियो में स्त्रीलिंग के बारे में समझाऊंगी कि स्त्रीलिंग में किस प्रकार से क्रिया का प्रयोग होता है। तो देखिए ये मैंने आपको बताया अभी, जैसे बालक, अश्व, गज और सुख आदि, ये सारे शब्द मैंने जो आपको बताए ये सारे कौन से हैं? पुल्लिंग शब्द है। और एक वचन में कैसे चलेंगे ये? बालकः। अश्व का क्या हो जाएगा? अश्वः। गज का क्या हो जाएगा? गजः। और सुख का क्या हो जाएगा? सुखः। तो देखिए ये तो थे हमारे संज्ञा शब्द, पुल्लिंग में संज्ञा शब्द, ठीक है। और सर्वनाम शब्द जैसे मैंने अभी बताया था वो स तौ ते, स तौ ते। अब देखिए ये सारे कर्ता हो गए, संज्ञा शब्द हो गए, कर्ता हो गए, ये काम को करने वाले हैं। जैसे बालक पढ़ता है, वह पढ़ता है, घोड़ा जाता है या घोड़ा दौड़ता है, हाथी चलता है, तोता उड़ता है, ठीक है। तो ये सब तो उड़ने वाले चलने वाले कर्ता हो गए। अब इनकी क्रियाएं क्या होती है? क्रिया। देखिए क्रिया शब्द जो है, जो आपने इंग्लिश में पढ़ी होगी, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? वर्ब। क्या कहते हैं इंग्लिश में इसको? वर्ब। क्रिया को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब, हिंदी में कहते हैं उसको क्रिया, और sanskrit में कहते हैं इसको धातु। sanskrit में क्या कहते हैं इसको? धातु। sanskrit में, हिंदी में क्रिया, इंग्लिश में वर्ब और sanskrit में धातु, ठीक है। अब ये धातु क्या होती है? देखिए ये क्रिया क्या क्या होती है, जैसे पठ, पठ मीन्स क्या होता है? पढ़ना। पठ मीन्स पढ़ना। चल मीन्स चलना, चल मीन्स चलना। हंस, हंस मीन्स हंसना, हंस मीन्स हंसना, ठीक है। धाव, धाव मीन्स होता है दौड़ना, धाव मीन्स दौड़ना। लिख, लिख मीन्स क्या होता है? लिखना, लिख मीन्स लिखना। पा धातु होती है पा, पा मीन्स पीना, जो पिबती पिबता पिबंती से चलती है, पा मीन्स पीना, ठीक है। अच्छा पत, पत मीन्स गिरना, पत मीन्स क्या होता है? गिरना। पश्य धातु जो दृश्य से चलती है, दृश्य धातु, दृश्य मीन्स देखना और पश्य मीन्स भी देखना होता है, तो दृश्य मीन्स देखना, ठीक है। क्रीड, एक क्रीड धातु होती है, क्रीड, क्रीड मीन्स खेलना, क्रीड मीन्स खेलना, ठीक है। देखिए पठ, चल, हस, धाव, लिख, पा, पत, दृश्य, क्रीड। वैसे ही हिंदी में जैसे हमारे चलना, भागना, दौड़ना, रोना, हंसना, चलना, गिरना, ठीक है, लिखना, पढ़ना, ये सारी क्या होती है? हमारी क्रियाएं होती है। और Sanskrit में ये कैसे होती है? पठ मीन्स पढ़ना। Sanskrit में पढ़ने को क्या कहेंगे? पठ। चलने को चल, हंसने को हंस, धाव, लिख, पा, पत, दृश, क्रीड, इस प्रकार से जो अलग अलग धातु चलती है। ये धातु यानी मूल धातु है। क्या है ये? मूल धातु। अब मूल धातु है, पढ़ मीन्स होता है, पठ मीन्स होता है पढ़ना। पठ मीन्स पढ़ना तो होता है, लेकिन राम पढ़ना, वह पढ़ना, तुम पढ़ना, ऐसे ही पढ़ना ही शब्द का प्रयोग तो नहीं करेंगे ना। यानी जो है जब इनको अलग अलग कर्ता के साथ इनका प्रयोग करेंगे, बालक के साथ, अश्व के साथ, तव के साथ, स के साथ, ते के साथ, जब इन अलग अलग कर्ता के साथ इन धातु का प्रयोग करेंगे तो इन धातु के रूप जो है वो भी अलग अलग तरीके से चलेंगे, अर्थात जो है अलग अलग तरह के हो जाएंगे। और अलग अलग काल में जब इन धातु का प्रयोग करेंगे तब भी इनके रूप अलग अलग हो जाएंगे। जैसे वर्तमान काल में जब हम पठ धातु का प्रयोग करते हैं यानी पढ़ना को, तो क्या कहेंगे? वर्तमान काल में पढ़ता है, भूतकाल में पढ़ा था, और भविष्य काल में होगा तो क्या हो जाएगा? पढ़ेगा। ठीक है, अब जो है वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल ये तो हो गए, लेकिन इसके साथ साथ ये तीनों पुरुष में यानी प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, तीनों पुरुषों में भी ये क्रियाएं अलग अलग तरह से लगती है। जैसे समिस वह, तो वह पढ़ता है, तुम पढ़ता है, या फिर जो है मैं पढ़ता है, ऐसे तो नहीं कह सकते ना। वह पढ़ता है ये सेंटेंस सही है, लेकिन तुम पढ़ता है ऐसे तो नहीं बोल सकते, क्योंकि तुम पढ़ते हो सेंटेंस में किस प्रकार से बोलेंगे हम? तुम पढ़ते हो, मैं पढ़ता हूँ। ठीक है, तो देखो वह, तुम और मैं, इन सब में इस पठ धातु का यानी पढ़ना शब्द का अलग अलग तरह से प्रयोग हुआ। इसलिए Sanskrit में ये पठ जो धातु है, ये जो धातु जो है इनके रूप चलते हैं। धातु के क्या चलते हैं? रूप चलते हैं, और जिनको क्या बोलते हैं हम? धातु रूप। क्या बोलते हैं हम? धातु रूप। ठीक है, ये धातु रूप जो है अलग अलग काल में अलग अलग तरीके से चलती है, यानी वर्तमान काल में अलग तरीके से चलती है। देखिए जब वर्तमान काल में ये धातु अलग तरीके से चलती है और वर्तमान काल में चलने वाली धातु रूप को हम लट लकार बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लट लकार। जब कोई बात जो है भूतकाल की बतानी होती है, यानी भूतकाल में धातु रूप चलते हैं, उसको लंग लकार बोलते हैं। कौन सा लकार? लंग लकार। और जो भविष्यत काल की बात होती है, भविष्यत काल की बात होती है, उसके लिए धातु रूप लृट लकार में चलते हैं।
कौन से लकार में चलते हैं? लिट लकार में। ठीक है? अच्छा, वर्तमान काल हो गया, भूतकाल हो गया और भविष्यत काल हो गया। अब Sanskrit में देखिए, वैसे तो Sanskrit में लकारों की संख्या होती है दस। लकार कितने होते हैं? दस। लेकिन यहाँ पर हमारे टेंथ क्लास तक जो है इनमें पांच लकार ही प्रयोग में होते हैं, आते हैं। बाकी जो पांच बचे वो वैदिक Sanskrit में उनका यूज होता है। देखिए, लट लकार यानी वर्तमान काल की बात बतानी हो तो लट लकार को देखेंगे, भूतकाल की बात बतानी हो तो लंग लकार को देखेंगे, भविष्यत काल की बात बतानी हो तो लिट लकार को देखेंगे। अब देखिए हमारा दो, हमारे दो लकार हो रह गए, लोट लकार और जो है नेक्स्ट है विधि लिंग लकार। विधि लिंग लकार। देखिए लोट लकार किस जब हम किसी को आज्ञा देते हैं, क्या देते हैं? किसी को आज्ञा देते हैं तो हम लोट लकार का प्रयोग करते हैं आज्ञार्थक काल में। कौन से काल में? आज्ञार्थक काल में हम लोट लकार का प्रयोग करते हैं। और जब हम किसी को सलाह देते हैं, क्या देते हैं? किसी को सलाह देते हैं, तब हम विधिलिंग लकार का प्रयोग करते हैं। जैसे तुम्हें घर जाना चाहिए, तुम्हें पढ़ना चाहिए, तुम्हें हंसना चाहिए, तुम्हें लिखना चाहिए, तुम्हें दौड़ना चाहिए, तुम्हें भागना चाहिए। तो जब हम किसी को सलाह देते हैं तो विधिलिंग लकार का प्रयोग करते हैं। कौन से लकार का प्रयोग करते हैं? विधिलिंग लकार का। और जब किसी को आज्ञा देते हैं कि तुम घर जाओ, तुम पढ़ो, तुम देखो, तुम बैठो, जब आज्ञा देते हैं तो हम लोट लकार का प्रयोग करते हैं। कौन से लकार का प्रयोग करते हैं हम? लोट लकार का प्रयोग करते हैं। तो देखिए इस वीडियो में वर्तमान काल का ही प्रयोग करना सीखेंगे हम। जो है बालक, अश्व, गज, सुख, इनके साथ जो है लट लकार के यानी वर्तमान काल के लट लकार के प्रथम पुरुष का प्रयोग किस प्रकार से होगा, तो यही मैंने इसमें बताया था। और अब एक बार और बता देती हूँ, जैसे पठ धातु वर्तमान काल में कैसे चलती है? पठति, पठतः, पठंती, पठति, पठतः, पठंती। एक वचन में पठति, द्विवचन में पठतः और बहुवचन में पठंती। ठीक है, इस प्रकार से ये प्रथम पुरुष का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन प्रथम पुरुष का बताया मैंने। मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष का प्रयोग किस प्रकार से होता है वो मैं इससे आगे वाली वीडियो में बताऊंगी। देखिए इस वीडियो में मैंने आपको सबसे पहले पुल्लिंग शब्दों के बारे में बताया कि पुल्लिंग शब्द किस प्रकार से चलते हैं। सुकः सुकौ सुकः, बालकः बालकौ बालकः, गजः गजौ गजः, चटकः चटकौ चटकः। यानी इसका मतलब एक बालक, दो बालक और अनेक बालक, एक तोता, दो तोते और अनेक तोते। और इनके साथ क्रिया का प्रयोग किस प्रकार से होता है? एक वचन में पठति, द्विवचन में पठतः और बहुवचन में पठंती। यानी एक वचन में देखिए ती का प्रयोग होता है, द्विवचन में औ का प्रयोग, जैसे ये तह का प्रयोग, सॉरी क्या तह, पठतः, और बहुवचन में अंति, किसका प्रयोग? अंति, ती तह अंति। यानी पुल्लिंग में धातु का जब प्रयोग होगा, क्रिया का जब प्रयोग होगा तो क्या होगा? ती तह अंति। आ गई बात समझ में? बस इतनी सी ही बात मैंने इसमें पुल्लिंग के साथ किस प्रकार से क्रिया का प्रयोग होता है केवल जो है यही बताई। और उसके साथ साथ जो है लकारों की संख्या कितनी होती है? दस होती है। उन दस लकारों में से पांच लकार हमारे यहाँ काम में आते हैं। यदि हमें वर्तमान काल की बात बतानी हो तो लट लकार का प्रयोग करेंगे, भूतकाल की बात बतानी हो तो लंग लकार का प्रयोग करेंगे, भविष्यत काल की बात बतानी हो तो लृट लकार का, और कोई किसी को आज्ञा देनी हो तो लोट लकार का प्रयोग करेंगे, और सलाह देनी हो तो विधिलिंग लकार का प्रयोग करेंगे। उसके साथ साथ मैंने कुछ धातु भी बताई है, जैसे पठ, चल, हस, धाव, लिख, पा, पत, दृश्य और क्रीड, ये सब जो है धातुएं हैं। और भी बहुत सारी धातु हैं जिनका जिनमें से पठ का मतलब होता है पढ़ना, चल का मतलब होता है चलना, हंस हंसना, धाव दौड़ना, लिख लिखना, पा पीना, पत गिरना, दृश्य देखना, क्रीड खेलना, ऐसी बहुत सारी धातु होती है जिनके पांचों लकारों में भिन्न भिन्न तरीके से रूप चलते हैं। इससे आगे वाली वीडियो में मैं आपको स्त्रीलिंग शब्दों के बारे में बताऊंगी और नपुंसकलिंग शब्दों के बारे में बताऊंगी, और उसके बाद जो है धीरे धीरे लट लकार का प्रयोग किस प्रकार से करेंगे, लंग लकार का कैसे होगा, लृट लकार का प्रयोग कैसे होगा, इन सभी लकारों का कर्ता के साथ किस प्रकार से प्रयोग होगा, ये मैं आपको धीरे धीरे करके सिखाऊंगी। देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी प्रकार से समझ में आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको समय से मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।